जैप्रकास नरायन जी के दोरा लिखा हुआ और लिखा हुआ नहीं ये चुलकी उन्होंने एक भासन दिया था संपूर्ण क्रांती पटना में ओके 5 जून 1974 को उन्होंने ये भासन दिया था तो उसी भासन का एक अंस है जो लिखित रूप में हमारे पास संकलित है इस पुस्तक में और उसी को आज हम लोग पढ़ने वाले हैं तो चलिए शुरू करते हैं पटना के गांधी मैदान में दिया गया जैप्रकास नरायन का ये भासन मैं आप लोगों से अनुरोद करूँगा कि आप लोग इस चैप्टर को पहले पढ़ें उसके बाद इस वीडियो को देखें हमेशा की तरह हम लोग सबसे पहले लेखक से आउगत होते हैं इनका परिचे करते हैं जनम हुआ था इनका 11 अक्टूबर 1902 में और इनके निरंज वोगा था वो गया था आठ अक्टूबर 1989 में जनं इनका उआफ सीताब दियरा नाम का एक जगह है हमारे बिहार में तो सीताब दियरा में इनका जनम हुआ था जै प्रकास नरायन का माता का नाम था फूल रानी और पिता का नाम था हरसु दयाल ठीक है आरंबिक सिख्षा तो इन्होंने घर पे ही ली थी आगे की सिख्षा के लिए पटना कॉलेजियेट गए उसके बाद 1922 में सिख्षा प्राप्तिक के लिए अमेरिका भी गए थे मा की अस्वस्था के कारण मा बिमार आती थी और जिसके कारण ये पिएचडी नहीं कर पाये थे ठीक है पिएचडी मतलब डॉक्टर अफिलोसफी अगर इनका राजनीतिक केरियर देखें राजनीतिक जीवन देखें तो 1929 में ये कॉंग्रेस में सामिल हुए थे 1885 में कॉंग्रेस का गठन हुआ था आपको पताई होगा 1939 में ये कॉंग्रेस में सामिल हुए थे 1932 में सबिने अवग्या आंदोलन के दरान इनको जेल जाना पड़ा था और जेल से जब यह निकल के आये थे तो कॉंग्रेस सोसलिस्ट पार्टी का इन्होंने गठन किया था सोसियालिस्ट वर्ड जो है यह आप लोगों को मिला होगा सोसल साइन्स में ठीक है इसका मतलब जो है समाजवाद से रिलेटिर है इन्होंने प्रजा सोसलिस्ट पार्टी का गठन किया इसके आलामे आगे भी घटना इनके सामने दी गई है आपातकाल इमर्जेंसी जो लगा था 1975-1977 के करीम में तो उस समय भी इनको जेल जाना पड़ा था और जैसा कि आपको मैंने बताया 1989 में इनकी मिर्तियूं हो गई पार्टी का गठन हुआ जो कि आज भारतिये जनता पार्टी है ठीक है और अगर इनके क्रितियों की बात करें तो रिक इंडियन पॉलिटी नामक जो है एक रचना इनकी है बहुत ही प्रसिद रचना है 1965 में सामाज सेवा के लिए इनको मैग से से सम्मान मिला था और प्रोनिस और ठानबे में भारत रतन से भी यह सम्मानित हुए थे तो यह सारी चीजें थी लेखक के बारे में आगे हम लोग बात करते हैं चैप्टर और हम लोग पढ़ने वाले हैं हमेशा की तरह चैप्टर का समड़ी मैं आपसे कहूंगा कि आप फस्ट फॉल पूड़े के पूड़े चैप्टर को पढ़े और समड़ी को इस तरीके से बनाया गया है कि आप इसको हुबहू अपने एक्जाम में अपने नरायन जी द्वरा एक एतिहासिक भासन दिया गया था एक ऐसा भासन जो इतिहास के पन्नों में आज भी सुवर्न अप्छडों में है अंकित वो भासन जो उन्होंने दिया था 5 जून 1974 को पटना के गांधी मैदान में दिया था एकदम लोग भड़े हुए थे पूड़ा क पूड़ा गांधी मैदान जो है भड़ा हुआ था लोगों से और लोग कहते हैं कि ना कोई उनके बाद जैपी जी के बाद वैसा ना कोई आज तक वक्ता हुआ और ना ही उतनी संख्या में गांधी मैदान में आज तक जो है स्रोता एकत्रित हुए ऐसा कहा जाता है ऐसा मा पुस्तक ही है जनमुक्ति पटना से प्रकासित की गई है ये एक अलग पुस्तक ही है इसकी और इस चैप्टर में हम लोग इसका एक छोटा सा भाग पढ़ने वाले हैं इस भासन का भासन को सुनने के लिए लाखों लोग आये थे लाखों की संख्या में लोग पूरे बिहार स है और उसमें युओढ़ों की संख्या बहुँ ज्यादा थी जब भासन की सुरूवात करते हैं नरायन जी मतलब की जैप्रकास नरायन जी जब भासन शुरुवात करते हैं तो भासन में कुछ यादे आती हैं कुछ यादे रामदारी सिंग दिनकर की होती हैं कुछ यादे रामब्रिक्ष बेनी पुरी जी की होती हैं और इन तमाम चीजों में इन तमाम यादों में उनको ऐसा लगता है कि अगर आज ये लोग होते आज अगर रामब्रिक्ष बेनिपूरी जी होते तो फिर जो है ये क्रांती का वीरा जो स्टूडेंट्स के द्वारा जो विद्यार्थियों के द्वारा मेरे उपर सौपा गया है ये जो जिम्मेवारी मेरे उपर सौपी गई है इस जिम्मेवारी का बोज कहीं न कहीं उनके द्वारा ज और अगर आपको याद होगा तो ये 1975 का ये वो दसक था 1975 जब आपातका लगा था अगर उसके पहले की स्थितियों की हम बात करें थोड़ा सा अगर अतिहासी केडियर के तरफ हम बढ़ें तो आपने पढ़ा भी होगा कलास तेंथ के पॉलिटी में कि उस समय जो है जहां तहां जो है एकदम भुकमरी सी स्थिति हो गई थी गड़ीवी फैली हुई थी कोई हमारी मदद करने के लिए तयार नहीं था और सरकार जो थी वो कॉंग्रेस की थी वो बच वोट जब आता था जो एलेक्सन आते थे तो बड़े बड़े वादे वो आज भी देखने को मिलता है कि बड़े बड़े वादे किये जाते हैं इसको निभाया नहीं जाता है तो वही कुछ स्थिति थी और जैप्रकास नरायन जो था ये भुकमरी से लोग जो थे जो स्टूडेंट मुखे रूप से थे उन सभी लोगों में एक अलग प्रकार का क्रांती की भावना उभर के आई थी और उन लोगों ने जैप्रकास नरायन को अपना नेतास चुना था तो वही जैप्रकास नरायन कहते हैं कि ये जिम्मेवारी मैंने मांग के नहीं लिया मतलब इनोंने खुद से जो है कोई काम सुरू नहीं कर दिया कि चलो खडानती करेंगे वो कहते हैं कि मुझे ये जिम्मेवारी जो है युवा पीड़ी के द्वरा सौपी गई है युवा पीड़ी ने मुझको ये जिम्मेवारी दी है और जे पी जी कहते हैं जे प्रकास नरायन कहते हैं कि मैं नेता बना हूँ युवा पिडी का तो मैं बस नाम का नेता नहीं बनूँगा ऐसा नहीं है कि कट पुतली की तरह जो है मुझको ऐसे ही घुमाया जाए मैं बस नाम का नेता रहूं और काम जो है कोई और मुझको बताए ऐसे करना है वैसे करना है इस भासन में असपस्ट रूप से उन्होंने कहा है कि मैं बात सबकी सुनूंगा लेकिन अंतिम फैसला जो होगा वो मेरा होगा मतलब मैं सुनूंगा सबकी लेकिन जो अंतिम डिसीजन होगा वो मेरा होगा ऐसा नहीं है कि आप लोग बताते जाओ कि ऐसे कीजी और तम मैं उसके अनुसार करूंगा ऐसी बात नहीं होगी इस भासन के दलान लेखक ने अपने परिवार की गरीब स्थिती के बारे में भी जिक्ड किया है कि किस तरीके से वो अमेरिका गए परिवार की स्थिती इतनी अच्छी नहीं थी कि वो बाहर जाके पढ़ें लेकिन फिर भी अमेरिका में वे गए और वहाँ पे अपने बलबूते पे उन्होंने पढ़ाई की चुकी समड़ी है तो मैंने इसको सौट रूप में लिखा है अगर आप इसको पढ़ें पूरे के पूरे चैप्टर को तो आपको पता चलेगा किस तरीके से जेपी जी ने वहाँ पर पढ़ाई की थी कौन कौन से काम किये थे और बहुती बिकट परिस्थितियों में उन्होंने अपनी पढ़ाई पूरी की थी और वहाँ पढ़ाई पूरी करने के बाद वो जो है जब यहाँ आए तो यहाँ आ करके चुकी उस समय तो देश में एकी पार्टी थी कॉंग्रेस पार्टी और वो जो है आए और एक ही बड़ी पार्टी थी जिसमें वो जो है कॉंग्रेस में सामिल हो गया इसके बाद सामिल होने के बाद ये होता है कि लोगों के साथ विचार नहीं मिलते है जैप्रकास नरायन ने अपने भासन में जिक्र भी किया है कि बहुत बार ऐसा हुआ है जब जोहरलल नहरू जी थे बापू जी थे तो उन सब के साथ जो है मेरा अनुबन हो गया उनके विचार मेरे विचार बहुत बार ऐसे इस्थिती आये, ऐसे स्थिती बने, जब उनके विचार, जो है, मुझे से नहीं मिले. ज़향 प्रकास नरायन कहते हैं, कि बहुत से लोग, जब मुझे से मिलने आते थे, तो सब जो है, मुझे लोग तंतर की सिख्षा देते थे. ऐसा होना चाहिए इस तरीके से होना चाहिए और मैंने देखा कि जब लोग जो है अपने हक के लिए जुलूस निकालते हैं तो यही लोग फिर उन लोगों को रोकने के लिए जाते हैं अब मुझको समझ नहीं आता है कि ये लोकतंतर की बात करने वाले लोग हैं कि लोकतंतर में तो लोगों का सासन होता है और यहां पर ये लोग जो लोकतंतर की सिक्छाएं देते हैं ये लोग जो है दूसरी तरफ लोकतंतर को अपने पैरों से कुचल रहे हैं लोकतंत्र में अपना अधिकार जो है पुर्णता जाहिर करने का अधिकार हम लोगों के पास होता है और ऐसी स्थिती में आप लोग जो है उस चीज को दवा दे रहे हैं उसको खतम कर रहे हैं ये चीज समझ में नहीं आती इस तरीके से जैप्रकास नरायन की अगर आप विच पुर्णता अलग थी। लेखक के कुछ मित्र जो थे उनका ये मानना था कि इनका और इंदरा जी का मेल मिलाप हो जाए। कि लेखक के कुछ मित्र थे जो चाहते थे कि जैपड़कास नरायन का और इंद्रा जी का मेल मिलाप हो जाए ठीक है लेकिन पड़ेसानी ये थी लेखक कहते हैं कि उनसे जो है इंद्रा जी से मेरा कोई ब्यक्तिगत जगड़ा नहीं था उनसे जगड़ा तो बस मेरा गलत नीतियों से था उनकी जो नीतियां थी वो जो है कुछ ठीक ठाक नहीं थी और उन नीतियों का मैं बार बार खंड़न करता था लेखक कहते हैं कि मैंने कई बार बापू के भी नीतियों का खंडन किया मैंने नेहरू जी के भी नीतियों का खंडन किया और खास तर पर लेखक ने लिखा है कि खास तर पर नेहरू जी की जो विदेश नीति थी जो foreign policy थी उन तमाम नीतियों का मैंने खंडन किया चाहे वो चीन से उनकी नीती रही हो या अन देशों के प्रति उनकी नीती रही हो जिसका मैंने खंडन किया और आगे चलके वो सारी की सारी चीजें वो सच साबित हुई उन्होंने मेरी बात नहीं मानी और आगे चलके वो सा इतनी गड़बड़ी हुई है उस रीजन में वो आप सब लोग जो है इस बात को समझ रहे होंगे और इस तरीके से कहते हैं जैप्रकास नरायन की मैंने इन सब चीजों में जो है बुड़ाईयां की इन नीपियों की अलोचना की तो यह जो थे जो बापू थे जो नहरू जी इन लोगों ने मेरी बातों का कभी बुड़ा नहीं मना एक दो बाड़ा ऐसा हुआ था जब नहरू जी जो है प्रकास नरायन जी से खिसला गये थे गुसा हो गये थे ऐसा एक दो बाड़ हुआ था लेख़क कहते हैं कि देखिए राजनीती में गरबड़ी तब हो जाती है राजनीती गंदा तब हो जाता है जब इसमें ब्रस्टाचार बढ़ जाता है और ब्रस्टाचार बढ़ने का क्या रीजन होता है ब्रस्टाचार बढ़ने का रीजन होता है चुनाओ का खर्चा चुनाओ से पहले तो लोग जो है चुनाओ में एकदम अंधा दूंद कि चुनाओं जब आते हैं तो नेताओं के दुवारा खुब खर्चा किया जाता है तो ना उन पैसों का कोई हिसाब होता है कहां से और चुनाओं के लोकतंतर तो है हमारे देश में लोकतंतर का मतलब ही होता है कि जो सासन जनता का हो जनता के लिए हो और जनता के द्वारा हो तो हमारे देश में लोकतंतर तो है लेकिन आज जनता को बस इतना ही अधिकार है कि वो चुनाओ कड़े वोट करे और वोट करने के बाद जंता का अपने प्रतिनिदीओ पे कोई अंकुस नहीं डा जाता है मतलब बस आपने वोट कर दिया इतना ही हो गया आपका अधिकार खतम मतलब आज जंता का अधिकार केवल भोट करने भड़ ही रह गया है लेखक कहते हैं कि अगर दूसरे देशों की आप बात करो जो अन्य देश हैं तो अन्य देशों में जो है वहाँ पे प्रेस हैं जो पत्रिकाएं हैं वो इन चीजों पे प्रतिबन लगाती हैं इसके लिए इंग्लिस में एक चैप्टर भी अपने 12 में पढ़ा होगा तो ऐसी तमाम बातें जिनकी चैप्टर जो है जब रकास नडायन अपने इस भासन में कही है और एक नारा जहां से एक संपुर्ण क्रांती का नारा उन्होंने दिया और यहां से जो है एक बहुत बड़ी क्रांती उभर के सामने आई और उसके बाद सरकार जो है गिर गई थी कांग्रेस की आप सभी लोग को पता है और वहीं से जनता पार्टी का उद्य हुआ था भारती जनता पार्टी का तो सच में यह भासन जो है बड़ा ही मंत्र मुव्ध करने वाला था और यह है आपके चैप्टर का आपके जो सबक्राइश का एंड़ा था एंड़ा इस पीडियो